chhatarpur में पूरे देश में नीट की एग्जाम्स को लेके, नर्सिंग की एग्जाम को लेके, व्यापम को लेके, नौकरियों की भर्ती को लेके, पेपर लीक को लेके जो नरेंद्र मोदी के राज में प्यार से लोगों ने वोट दिए, उनके बच्चों के भविष्य को घोटने का काम चल रहा है, उसके खिलाफ युवा कांग्रेस ने अपना अभियान चालू रखा है और chhatarpur में इसका आंदोलन था। हम ज्ञापन देके कलेक्टर से बात करके राष्ट्रपति को अपनी भावना व्यक्त करना चाहते थे, पर चूंकि पानी की बौछार और लट और डंडे ये सब भेज दिए और हमें यहाँ लिया है, तो कांग्रेस पार्टी अपनी बात कहती रहेगी। मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार नहीं है, मध्य प्रदेश में जनता की भी सरकार नहीं है, मध्य प्रदेश में mohan yadav जी की भी सरकार नहीं है, मध्य प्रदेश में माफियाओं की सरकार है। आज रेत माफिया क्या होता है chhatarpur की जनता जानती है, खनिज माफिया क्या होता है, शिक्षा माफिया क्या होता है, शराब माफिया क्या होता है, क्या होता है जमीन माफिया और क्या होता है प्रशासनिक माफिया और राजनीतिक माफिया, ये सब मध्य प्रदेश में चलने लग गया है।
सर आप लोग अपना प्रदर्शन कर रहे हैं,
मैं मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी पूरी ताकत से इस माफिया राज के खिलाफ लड़ती रहेगी। और जैसा मैंने आप सबसे आग्रह किया कि जोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है, हम संयम से विपक्ष की भूमिका निभाना चाहते हैं। mohan yadav जी को, जिन्होंने कर्ज, क्राइम और करप्शन को अपना 3 मंत्री बना लिए हैं, कर्ज, क्राइम और करप्शन, mohan yadav के 3 मंत्री हैं ये। रोज कर्ज वाला कर्ज का काम करता है लेने का, करप्शन वाले सब दूर लगे हुए हैं और क्राइम जगह जगह होता है। मैं मानता हूं मध्य प्रदेश की जनता ने बहुत प्यार से चुना है इन लोगों को, 25 साल से चुना है। आज जितनी भी तकलीफें हैं, वो चाहे महंगाई की हो, चाहे बेरोजगारी की हो, चाहे व्यापम और परीक्षाओं की धांधली की हो, पेपर लीक की हो, चाहे किसानों के कर्ज और उसकी आत्महत्या की हो, चाहे दलितों पर अत्याचार की हो, इसका सबका दोषी अगर कोई है तो बीजेपी है। मैं फिर से mohan yadav जी से अनुरोध करता हूं कि ये करप्शन और माफियाओं की सरकार को जरा दुरुस्त करो, अन्यथा कांग्रेस पार्टी विपक्ष की भूमिका ताकत से, दृढ़ता से निभाती रहेगी।
सर आप ज्ञापन देना चाह रहे थे।
हमने कहा था कि नर्सिंग का जो सबसे बड़ा आरोपी है विश्वास सारंग, उसको गिरफ्तार करके मंत्री पद से हटाना चाहिए, नहीं हटाया। कितनी दुर्दांत व्यवस्था है इस सरकार की। एक मंत्री है सागर के गोविंद राजपूत जी, उनके खिलाफ एक परिवार ने कहा कि हमारे पिता को हमारे घर से लेके गए गोविंद राजपूत जी। पूरे प्रशासन ने इस बात का ध्यान नहीं दिया, कांग्रेसियों ने, आम जनता ने इसके आंदोलन किए, कई सालों तक किए। कोर्ट ने कल फैसला दिया कि उसके पिता को ढूंढा जाए और पिता को ढूंढने के लिए मध्य प्रदेश की सरकार के अधिकारियों पर भरोसा नहीं किया। देश के IAS अलग अलग जगह के लोगों की SIT बनाकर उस पूरे केस को कोर्ट ने उसके सुपुर्द किया है। ये क्या मैसेज है? ये मैसेज है कि इस सरकार पे अब कोर्ट को, व्यवस्था को, आम जनता को भरोसा नहीं है। इसलिए मैंने कहा ये माफिया सरकार है। धन्यवाद।
पीसीसी चीफ jitu patwari आज chhatarpur जिले के दौरे पर थे। उनके साथ युवा कांग्रेस के साथियों ने नर्सिंग घोटाले समेत युवाओं एवं किसानों से संबंधित अन्य मुद्दों को लेकर जोरदार प्रदर्शन किया। जीतू के साथ यूथ कांग्रेस अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास और मध्यप्रदेश युवा कांग्रेस अध्यक्ष मितेंद्र सिंह भी आंदोलन में शामिल हुए। इस दौरान कांग्रेसजनों पर mohan yadav सरकार द्वारा बल और वाटर कैनन का प्रयोग किया गया। जीतू बोले, यह सरकार इस बर्बरता से युवा और किसानों के हित में उठने वाली आवाज को नहीं दबा पाएगी। हमारा संघर्ष जारी रहेगा। इससे पहले jitu patwari आज सागर जिले के शाहपुर पहुंचे थे और यहां हुए हादसे में मृत 9 बच्चों के परिजनों से मिले और उन्हें सांत्वना दी। उन्होंने पीड़ितों से मिलकर घटनाक्रम की पूरी जानकारी ली। मीडिया से बात करते हुए पटवारी ने कहा कि यह समय राजनीति का नहीं है, लेकिन इस तरह के बड़े हादसे के बाद प्रदेश के मुखिया cm mohan yadav को यहां आना चाहिए था, लेकिन mohan yadav इवेंट्स करने और अखबारों की सुर्खियों में छाने में व्यस्त हैं। जीतू ने सरकार से आदेश देने की अपील भी की कि प्रदेश भर में जर्जर इमारतों को गिराया जाए। अभी हाल ही में सागर जिले में रविवार को एक बड़ा हादसा हुआ था। यहां के एक गांव में धार्मिक कार्यक्रम के दौरान दीवार ढह गई, जिसमें 9 बच्चों की मौत हो गई। पीसीसी सुप्रीमो पटवारी ने बताया कि सागर जिले का चाहे बरोदिया नौनागिर मामला हो, चाहे मानसिंह पटेल वाला मामला हो, लगातार पिछड़े दलित लोगों पर अत्याचार किया जा रहा है, जिसको लेकर 12 अगस्त को वह सागर पहुंचकर कलेक्टर और एसपी से बात करेंगे और उनसे जवाब मांगेंगे।